बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Galaxy Teacher's Classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम सभी जानेंगे बिहार की शिक्षक भर्ती के बारे में जो बीपीएससी के थ्रू कंडक्ट कराई जा रही है। ये जो वैकेंसी आने वाली है, जिसकी सूचना जारी की गई है, जिसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उसी को सरल शब्दों में डिटेल में आज हम लोग समझने वाले हैं। इसमें सभी लेवल के टीचर हैं, लेकिन आज की इस क्लास में आपको हम सूचना देंगे कि प्राइमरी स्तर पर यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं बिहार जैसे राज्य में, तो क्या-क्या योग्यताएं या कौन-कौन से विषय आपको आने चाहिए। मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि ये जो नोटिफिकेशन है ये कंप्लीट नहीं है, इसमें बहुत सी बातें अधूरी हैं, कुछ सब्जेक्ट्स इसमें गायब कर दिए गए हैं। जैसे एक महत्वपूर्ण हिस्सा टीचिंग का माना जाता है शिक्षण शास्त्र या साइकोलॉजी, जिसके थ्रू हम बच्चों की समझ रखते हैं, बच्चों के बारे में जानते हैं और बच्चों की रुचि, योग्यता और जिज्ञासा को समझते हैं, लेकिन उस विषय को प्राइमरी स्तर पर गायब किया गया है या सभी स्तर पर गायब किया गया है। आप ऐसा कह सकते हैं सीडीपी से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। It means आप ऐसे कह सकते हैं कि सीडीपी वाले पोर्शन को गायब कर दिया गया है। आइए आगे बढ़कर देखते हैं कि किस प्रकार का सिलेबस होगा, Exam Pattern क्या होगा। हालांकि अभी इसकी कोई निश्चित डेट नहीं है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि नोटिफिकेशन अधूरा सा है, इसको पूरा करने की आवश्यकता है। फिर भी जितनी बातें नोटिफिकेशन में आपको जानने योग्य हैं उसकी चर्चा Galaxy Classes की तरफ से की जा रही है। ठीक है, तो आइए, हमने आ, इस मतलब जो पूरा नोटिफिकेशन था उसको कैटेगरी वाइज बांट दिया, प्राइमरी, फिर माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, इस टाइप से मैं डिवाइड करके वीडियो बनाऊंगा। आज की इस क्लास में केवल हम प्राइमरी के बारे में जानेंगे। देखिए, दो पेपर होंगे प्राइमरी स्तर पर। एक पेपर जो सबसे पहला होगा वो लैंग्वेज का होगा और पेपर टू जो होगा वो जीएस स्टडी या जीएस का होगा, है ना, जी स्टडी लिखा गया है, जनरल स्टडी का पेपर होने वाला है। ठीक, आइए देखते हैं। ओके, तो जो पहला पेपर होगा वो टू आवर्स मतलब दो घंटे का होगा, सौ क्वेश्चन होंगे, सौ मार्क्स होंगे। सबसे पहली बात आपको ये जानना है। फिर उसके बाद ये जो पहला पेपर है इसके भी दो भाग होंगे। पहले भाग में आप देखेंगे 25 क्वेश्चन इंग्लिश लैंग्वेज से संबंधित हैं, रिलेटेड टू इंग्लिश लैंग्वेज, और ये कंपलसरी हैं, इनको आप छोड़ नहीं सकते। इनमें आपको 30% पाना आवश्यक है। It means लगभग 10 प्रश्नों को करना आवश्यक है। बिना 10 प्रश्न सही किए आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं, मतलब ये पेपर आप देने योग्य नहीं हैं या आपकी कॉपी चेक नहीं होगी, ऐसा आप कह सकते हैं। पार्ट टू में जब आप आएंगे तो 75 क्वेश्चंस होंगे, 75 मार्क्स के। अब ये दूसरी लैंग्वेज से होंगे, हिंदी, उर्दू या बंगाली भाषा से, ठीक है। इनमें से कोई एक आपको चुनना है, चूज एनीवन, किसी एक को आपको सिलेक्ट करना है और 75 क्वेश्चंस उसके करने हैं। 30% मार्क्स आपको इसमें भी प्राप्त करने हैं। इसका नंबर जोड़ा नहीं जाएगा, इस बात को आप ध्यान से समझिएगा कि इसका नंबर बिल्कुल भी जोड़ा नहीं जाएगा। हाँ, लेकिन टोटल पेपर दोनों मिला करके आप ऐसे कह सकते हैं कि 30% क्वालिफाइंग है। बिना 30% के आपकी कॉपी इधर चेक होने वाली नहीं है। तो आपने देखा कि जो सबसे पहला हिस्सा है वो लैंग्वेज बेस्ड है, उसमें टू लैंग्वेजेस हैं। सबसे पहली इंग्लिश जो कंपलसरी है, दूसरी हिंदी या उर्दू या बंगाली भाषा मतलब बंगला। आप तीनों में से कोई एक चूज कर सकते हैं और 30% आपको मार्क्स लाने ही लाने हैं, क्वालिफाइंग है। ये मार्क्स जोड़े नहीं जाएंगे, लेकिन बिना इसको क्वालिफाई किए आप इधर नहीं आ सकते हैं। आइए समझते हैं सेकंड पेपर को। सेकंड पेपर भी दो घंटे का, इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे। आप देखिए सौ और डेढ़ सौ मिल करके कितने हो जाते हैं, ढाई सौ क्वेश्चंस का क्वेश्चन पेपर होगा, ढाई सौ मार्क्स होंगे। नेगेटिव मार्किंग भी इसमें है, अभी हम आपसे बताते हैं, लेकिन ये डिसाइड नहीं है कि कितना नेगेटिव मार्किंग है, तीन पे एक क्वेश्चन कट जाएगा कि वन बाई फोर है कि वन बाई थ्री है, ये डिसाइड नहीं किया गया है, ठीक है। देखो, अगर आप प्राइमरी में टीचर बनना चाहते हैं बिहार में, तो आपको सेकंड पेपर के रूप में प्राइमरी लेवल की मैथ्स और एप्टीट्यूड मतलब रीजनिंग टाइप की कुछ क्वेश्चंस आएंगे, जनरल अवेयरनेस आपसे पूछी जाएगी, साइंस के कुछ क्वेश्चंस होंगे, सोशल साइंस से संबंधित होंगे, इंडियन नेशनल मूवमेंट से संबंधित क्वेश्चन होंगे, जियोग्राफी से संबंधित और ईवीएस से संबंधित। कुल मिलाकर के जो आप जीएस पोर्शन में पढ़ते हैं, कुछ करंट अफेयर से संबंधित, मैथ और रीजनिंग साइंस को मिला करके वो हिस्सा पूछा जाएगा। ये बड़ा फायदेमंद होगा। आप देख रहे हो कि इसमें जो बीए किया होगा वो भी अच्छे मार्क्स ले आ सकता है और जो बीएससी ग्रेजुएशन में किया होगा वो भी अच्छे मार्क्स ले आ सकता है। दोनों का कम, दोनों को कंबाइन कर दिया गया है, दोनों को मिला दिया गया है, बीएससी और बीए दोनों के सिलेबस को मिला दिया गया है, ठीक है। तो अब आपने देखा कि दो घंटे का डेढ़ सौ क्वेश्चन का ये भी पेपर होगा, सौ क्वेश्चन का दो घंटे का ये भी पेपर होगा, मतलब दो पेपर आपसे या दो भागों में पेपर आपसे लिया जाएगा, ऐसी बात नोटिफिकेशन में कही जा रही है। अभी मैं आपको ओरिजिनल कॉपी भी दिखाता हूं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। सीडीपी जैसा कोई पोर्शन नहीं है, आपको बहुत घबराने की आवश्यकता नहीं है। जिन लोगों को सीडीपी से डर लगता है वो थोड़ा सा कंफर्टेबल महसूस कर रहे होंगे, कोई बात नहीं। सीडीपी बहुत आसान है यार, अगर होता तो इतना अच्छा पढ़ाया जाता है कि उसके क्वेश्चंस तो मतलब गलत होते ही नहीं हैं। फिलहाल जो है उसी की तैयारी हम लोग अच्छे से करते हैं। आइए कुछ नोट पॉइंट्स पढ़ लेते हैं आज के। नोट पॉइंट्स क्या हैं? एमसीक्यूएस जो हमारे क्वेश्चंस होंगे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे पेपर में हमारे। नेगेटिव मार्किंग भी दी गई है।
नेगेटिव मार्किंग भी दी गई है। अब क्या रेशियो होगा नेगेटिव मार्किंग का, ये क्लियर नहीं किया गया है। फिर देखिए ऑब्टेन मार्क्स, अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आप पास, देखो मेरिट में आना वो अलग बात है, लेकिन पास होना जरूरी है। आपको 40% मार्क्स टोटल पेपर में लाने होंगे, ठीक है। फिर क्या है, ओबीसी वर्ग के हैं तो आपको इतने परसेंट, एसटी एससी या फीमेल है, हैंडीकैप है तो आपको 32% मार्क्स ऑब्टेन करने ही होंगे, तभी आप पास माने जाएंगे, फिर आपकी मेरिट बनाई जाएगी। मिनिमम मार्क्स की बात मैं कर रहा हूं, यहाँ पे मिनिमम मार्क्स की बात कर रहा हूं कि इतने तो आपको पाने ही पाने हैं। और देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। हमने जैसा कि आपसे कहा कि मूल कॉपी भी लेकर के मैं आया हूं, ऐसा आपको ना लगे कि उसमें कोई चीज़ें गड़बड़ हैं। ये मूल कॉपी भी आप देख सकते हैं, 2 घंटे 100 क्वेश्चन 25 75 इस टाइप से डिवाइड किया गया है, ये आपका सिलेबस दिया गया है, ठीक है। बिहार राज्य की वैकेंसी है, जो सूचना जारी की गई है, बहाली, कुछ लोग इसे शिक्षक बहाली भी कहते हैं, ठीक है, अच्छा शब्द है, ठीक है। आइए अब देखते हैं, आपको एक सूचना मुझे ये देनी है कि इतना जो बताया गया था वो तो मैंने आपसे बताया, ठीक है। इसके आगे जो भी सूचना आएगी सबसे पहले कोशिश की जाएगी कि आप तक पहुंचाया जाए Galaxy Classes की तरफ से। इसके बाद के जो हमारे शेड्यूल हैं, जैसे माध्यमिक स्तर के, उच्च माध्यमिक स्तर के क्या-क्या सिलेबस है, क्या-क्या पॉइंट्स हैं, मतलब कब क्या सूचना आपको दी जानी चाहिए, उसका ध्यान हम जरूर रखेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। आ, इसकी जो अपडेट होगी वो आपको समय-समय पे मिलती रहेगी। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.